हलो स्टूडेंट्स मैं डॉक्टर भुवनेश्वर सतार मांगिलाल बागडी राज की महाविद्याले नोखा से पिछले वीडियो में हमने नाबिकिय विखंडन की परिभासा का अध्यान किया और देखा यूरेनियम 235 जो उस्मिय नूट्रॉन को ग्रहन करता है और इस्थायत्व बहुत कम होता है जिसके करण वह विखंडेत हो जाता है दो हलके नाबिकों में इस्थायत्व प्राप्त क समझ सकते हैं इसको समझने के लिए इसके स्वताह विखंडन किस प्राकार होता है और विभावरुवतिका क्या होती है जिससे हम इसको एक्स्प्लेन करते हैं इसका दिन करेंगे हम वीडियो में तो नूट्रॉन की टकर से जो भारी नाबिक होता है वो विखंडित हो जाता बिना neutron के टकर के भी हो सकता है, किसी cases में उसमी नीटरॉन के अवसोशन से विखंडन होता है और किसी case में तिवर neutron के अवसोशन से भी संभव हो सकता है तो बिना टकर के जो विखंडन होता है उसे स्वताः विखंडन, spontaneous fission कहते हैं स्वताः विखंडन की खोज, 1940 में दो विख्यानिक, फ्लोरे, रोव और पित्र जॉक नामक विख्यानिकों ने की थी स्वताः विखंडन, spontaneous fission जो है, उसकी condition क्या है, उसकी सर्थ क्या है, इसका अध्यन हम यहाँ पर करेंगे तो किसी भी नाबिक का सममित नाबिकों में स्वताः विखंडन जो है, उसके लिए आवश्यक सर्थ क्या होगी, condition क्या होगी, वो हमें find out करना है, एक भारी नाबिक है, जिसको हमने element को x से, atomic number को z से, और mass number को द्रव्यमान संख्या को हमने a से represent किया हुआ है, तो यह हमारा भारी नाबिक है, जिसको हमने x से represent किया, और विखंडन के पस्चात हमें दो element x1 और x2 मिलते हैं, इनके द्रव्यमान संख्या जो है वह a1 और a2 है क्रमसहा, और atomic number z1 और z2 है, चुकि हम सम्मित विखंडन की बात कर रहे हैं, तो a1 और a2 का मान तुल्य होगा, और इसका मान a by 2 के तुल्य होगा, और z1 और z2 का मान z by 2 के तुल्य होता है, जिसमें द्रवेपान संक्या और प्रमान संक्या का मान हाफ हो जाता है तो उत्पन विखंडन यह तब ही संभव होगा जब इस प्रक्रिया में दनात्मक उर्जा रिलीज होती है या इसके साथ जो उर्जा रिलीज होती है जिसको हम Q से रिप्रेजेंट करें तो Q का मान क्या होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए और Q का मान हमने पहले भी देखा Q जो होता है उत्पन उस्मा तो प्रक्रिया में भाग लेने वाले नाभिकों का दर्वेमान और रिजल्टेंट जो उत्पाद मिलते हैं प्रक्रिया के पश्चात विखंडन होने के पश्चात जो दो हलके नाभिक मिलते हैं उनके मास में जो अंतर होता है वह Q से डिफाइन किया आता है और इसका मान पॉजिटिव चाहिए तो इसका मान गयाद करने के लिए दर्वेमान का मान गयाद करने के लिए हम सेमी इंपेरिकल मास फार्मुला जो हमने पिछले चेप्टर में पढ़ा सेमी अनुभविक सुत्र भी कहते हैं इसका प्रयोग किया हमने और इसके लिए MZA की वैल्यू फाइंड आउट की वो M Z into M H A minus A minus Z M N minus ये binding energy plus binding energy वाली term होती है binding energy वाली terms को हमने सेमी इंपेरिकल मास फार्मुला की terms 500 terms से replace कर दिया AV into A plus AS asymmetric term AS into A की पावर 2 by 3 AC Coulomb term AC Z into Z minus 1 A की पावर minus 1 by 3 asymmetric term जो है हमारी वो आगी plus AA into A minus 2Z की पावर 2 upon A जिसको हमने A की पावर minus 1 की form में लिखा हुआ है और pairing term जिसको हमने plus AP into A की पावर 3 by 4 इसी प्रकार जो final products मिलते हैं हलकी नाबिक मिलते हैं जिनके लिए atomic number की value Z by 2 और mass number की value A by 2 है उसके लिए mass की final value है हमारे पास में आ गई है जिसमें उप्रोक समय करने उपर वाले जो समय करने थी उसमें Z को Z by 2 और A को A by 2 से replace करने पर easily प्राप्त हो जाती है MH जो है वह proton या hydrogen के mass को represent करता है MN जो है वह neutron के mass को represent करता है AV, AS, AC, AA और AP जो है क्रमसह, आयतन, प्रस्ठिय, कूलाम, और सम्मित और युगमन उर्जाओं के गुणांकों को तदरसित करता है यह जो दोनों समी करना में प्राप्त होई थी उनका मान अगर Q वाली जो equation थी number 2 उसमें रखते हैं और हल करें तो हमारे पास कुछ इस प्रकार से term आएगी Q equal to minus AS 2 की power 1 by 3 minus 1 into A की power 2 by 3 plus AC bracket में 1 minus 1 upon 2 की power 1 by 3 bracket band Z square upon A की power 1 by 3 और final terms आती हैं चुकि जो next term है जो अन्य पदों के रूप में हमने लिखा हुआ है चुकि बारी नाभिक के लिए Z का मान क्या होता है 1 के comparison में बहुत ज़्यादा होता है तो आगे वाली terms को हम neglect कर सकते हैं कि Z की higher powers की form में आता है तो वह 1 के comparison में negligible होगा neglect कर दिया तो हमारे पास Q का final form है वो कुछ इस प्रकार से आता है जिसको हमने समीकर number 5 से represent किया हुआ है qf equal to a की power 2 by 3 bracket में minus का 0.26as plus 0.37as into z square by 2 की form में तो यह समीकर पास जो है स्वताह विखंडन की प्रक्रिया में प्रस्ट और कुलाम उर्जा जो है वह महत्वपूर्ण होती है इन उर्जाओं बाकी सभी उर्जाओं का जो योगदन है वह नगन्य होता है जो condition है स्वताह विखंडन की Q कमान positive होना चाहिए उसको apply करें तो हमारे पास यह जो bracket वाली term है इस कमान क्या होगा greater than 0 होगा greater than 0 होगा तो इससे हमारे पास condition आ गई कि Z square अपॉन ए कमान जो है greater than होगा 0.26 0.37 into as on ac as और ac जो constant है इन की value 13 mega electron volt और coulomb constant की value है वह 0.595 mega electron volt है इसका मान रखते हैं तो जब बी जब बी स्कुर्ण अपॉन एक आमान 15 से अधिक होगा तो नाबिक स्वताह विखंडित हो जाना चाहिए यह कंडिशन अमने प्राप्त की परन्तु वास्तों में विखंडिन की प्राइकता इस कंडिशन के लिए बहुत कम मिलती है यूरेनियम 235 से इसका ऌता है और सेदानतिक होप से इसका विखंड़न होगता है यूरेनियम 235 लें 36 मिलती वानर कि यूरेनियम 235 लें आमने देखा इसका विखंडित होता है indic 66 प्राप्त इनREE7 की बहुत अधिक होता है और इससे उपर वाले जित्ते भी नाविक हैं उनका स्वताहविखंडन संभव है और नीचे वाले नाविकों के लिए सभी के लिए स्वताहविखंडन संभव नहीं होता और उरेनियम 235 के लिए भी स्वताहविखंडन की जो अर्ध आयू है उसका मान बहुत जादा 2 करने वाली विभावरोदिका और प्स्टेक पॉटेंशल बैरियर की फॉर्म में हम इसको समझ सकते हैं सैदान्तिक रूप से स्वताहविखंडन की सर्थ पूरी नहीं होती है इसकी संभावनाओं को समझने के लिए हम विभावरोदिका की अवधार्ना को इसके साथ में जो करें एक प्रक्रिया लेते हैं जिसमें दो सममित उतपात जो है जिनका ग्रव्यमान जो है वो प्रमानु संख्या है वो Z by 2 है जिन पर दनात्मक आवेस हो है उसका मान Z E by 2 दनात्मक आवेस होगा अनंत से एक दूसरे की तरफ आते हैं और R equal to small r equal to 2R पर इसपर्स करते हैं और अन्त में संयुक्त होकर एक नाबिक का निर्मान करते हैं अनंत पर इन नाबिकों के मद्या इस्ततीज उर्जा का मान सुनने होता है जबकि इनके केंदरों के बीच की दूरी R है तो उस केस में इस्ततीज उर्जा का मान बढ़कर VC हो जाएगा इस्ततीज उर्जा का जो फॉर्मला है K Q1 Q2 upon R square उससे हम इस्ततीज उर्जा का मान गयात करें R दूरी पर तो वैल्यू आती है K Z E by 2 into Z E by 2 upon R और हल करने पर ये वैल्यू आती है K Z square E square upon 4R की फॉर्म में वैल्यू आ गई हमारे पास जब दोनो नाविकों के बीच की दूरी R equal to 2R है जहां पर R क्या है नाविक की तरजिया है तो ऐसी इस्तती में सम्मित नाविक के लिए आपस में सपर्स करने लगते हैं और इस किसमें जो इस्ततीज उर्जा है उसका मान अधिक्तम होगा लेकिन इस्ततीज उर्जा को जो वास्तविक मान है इससे कम प्राप्त होता है दोनों सम्मित नाविकों के बीच की जो उर्जा है वह R equal to 2R पर नाविक के बल लगने की वज़ाद से कुछ परिवर्टन होता है कुलाम उर्जा के कारण या विely啟प उर्जा के कारण तो इसमें उर्जा अधिक मिलती है परन्तू यहां पर नाविक इबल भी कारे करने लगता है ज़िसके कारण इसकी उर्जा में कुछ कमी आती है इनकी एस्ततीज उर्जा का स्थतीज के साथ ग्राफ प्लॉट करें तो चितरानों सार एक ग्राफ प्राप्त होता है जो वैल्यू बढ़ती है maximum c तक पहुंचती है और इसके बाद में जब नाबिक स्वतंतर हो जाते हैं तो इनके बीच में जो वैल्यू है one upon r के साथ कुलाम उर्जा के रूप में परिवर्टित होती है r equal to 2r पर देख रहे है उर्जा का जो maximum value है वह c बिंदू तक होती है और इसके बाहर जो कुलाम उर्जा की फॉर्म में कुलाम विश्टती जूर्जा के फॉर्म में लें तो यह बिंदू P तक होता है इसमें जो अंतर है वो हमने देख लिया किस फॉर्म में कुलाम और नाभी किये बल दोनों की difference की फॉर्म में समझा रहता है ठीक है जो बिंदू C है इसपर्स वाले बिंदू जहां पर दोन नाभी के गुसरे को इसपर्स करते हैं वहां पर वी सी जो है वो कुलाम उर्जा को व्यक्त करता है और QF और वी सी का जो difference है उसको एक्टिविशन एनर्जी सक्रियन उर्जा कहते है र एक्वल टू आर पर इस्ततीज उर्जा जो हम एक्वल टू capital R0 into A की पावर 1 by 3 यहां पर A का मान है A by 2 तो value A by 2 की पावर 1 by 3 R0 जो होता है 1.4 या 1.5 फर्मी के order का होता है 1.45 into 10 की पावर माइनस 15 मीटर हो गया इसका मान रखके value हल करें तो VC का जो मान आता है वह value मिल रही है 0.156 into 10 into Z square upon A की पावर 1 by 3 मेगा इलेक्ट्रोन वोल्ट R equal to 2 R दूरी पर नाभिक एक दूसरे को स्पर्स करते हैं इस स्थती में स्थती उर्जा का जो मान है विबाव रोदिका की उंचा ही कहलाता है आता है नाभिक एक अभिक्रिया के स्वतह विखंडन स्वतह विखंडन या कोई भी नाभिक स्थता ही दो नाभिकों में टूड़ जाएगा यह संभव नहीं क्यों कि बीच में क्या होता है बेरियर है जो हाइट इस्थती जूर्जा की का मान जो है बढ़ जाता है तो स्वतह विखंडन संभव नहीं है अथा अभिक्रिया स्वतह विखंडन क्यू on क्यू एफ क्मान गान 270 से ज़्यादा होने पर ही संभव होता है क्यूएफ का मान gesch वरियंर कष्थमा क्यों के जादा होगा ज़ादा हुगत टभी स्था विखंडन संभव है आता स्वतह विखंडन विखेसील के सित्दान के प्रयोग के लिए looks प्रतिबंद जो है वह हो गया qf-vc जो है इस कमान greater than 0 ना चाहिए greater than 0 होगा तभी स्वता हविखंडन संभव है तो समीकरण 5 जो पिसले टॉपिक में हमने देखा qf कमान जो हमने ग्याद किया था qf कमान ले लिया vc कमान अब भी हमने यहां पर ग्याद कर रखा है दोनों कमान को यूज करें तो हमारे पास यह value मिलती है a की power 2 by 3 bracket में 1 minus का 0.26 into as plus 0.37ac z square upon a square minus 0.156 into z square upon a इसका मान पॉजिटिव होना चाहिए यह मान पॉजिटिव होने के लिए as जो है इसका मान तेरा mega electron volt ac का मान 0.9595 mega electron volt होता है इसका मान रखती है तो हमारे पास finally term आती है इसको solve करने पर a square a की power 2 by 3 bracket में minus का 3.38 into sorry minus का 3.38 plus 0.064 into z square upon a का मान पॉजिटिव होना चाहिए तो यह मान पॉजिटिव हो उसके लिए जरूरी है कि z square upon a का मान जो है वह greater than होगा 3.38 upon 0.04 0.064 के लिए और इसको solve करने पर z square upon a का मान जो है greater than 53 आता है तो कुलाम विबवरोधिका की उपस्थिती में जो हमारे पास नई प्रतिबंद आया जो नया condition आया स्वता होगान के लिए वह आता है z square upon a की value greater than 53 लेकिन स्वता हो विखंडन के लिए जो वास्त्विक सीमा है वह है z square upon a की value 44 के असपस अर्थार्थ z square upon a का वास्त्विक मान काफी अधिक होता है यह विसंगती quantum यांत्रिकी के जो हमारा सुरंगन प्रभाव है टर्नलिंग effect जो है उसके आदार पर सफलता पूर्वक समझाए जा सकता है तो इस प्रकार हम विबवरूदिका के concept को यूज करके नाभिक की विखंडन की व्याठ्या कर सकते हैं और इसको और डिटेल से और अच्छे समझने के लिए या इसमें जो difference आ रहा है theoretical or practical values में उसको explain करने के लिए हम quantum mechanics के channeling effect को यूज करते हैं और उसकी साहिता से इसको समझा सकते हैं धन्यवाद, thank you